दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे एलिमेंट्स ऑफ नोवेल को, कि एक नोवेल लिखने के लिए कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे theme, plot, point of view, characters, setting, conflict, language, style. ये सब चीज़ें एक नोवेल लिखने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। एक एक करके हम लोग इन सबको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग थीम पर चलते हैं। थीम क्या होती है? देखिए, एक नोवेल को लिखने के लिए थीम बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है, जिसके बिना नोवेल लिखना अधूरा सा लगता है। थीम का मतलब होता है central idea of the novel, कि नोवेल का सेंट्रल आइडिया क्या है, सब्जेक्ट क्या है, क्या मैसेज देना चाहती है नोवेल। लेकिन नोवेल बहुत बड़ी होती है तो ज़रूरी नहीं है कि एक नोवेल के अंदर एक ही थीम को फॉलो किया जाए। थीम्स बहुत सारी हो सकती है दोस्तों, एक ही नोवेल के अंदर अलग-अलग थीम्स हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, एक नोवेल है द कलर पर्पल। ये नोवेल लिखी थी एलिस वॉकर ने। इस नोवेल के अंदर सेंट्रल थीम जो है वो है गॉड एंड स्पिरिचुअलिटी। ये इसकी मेन थीम है, लेकिन इसके अलावा race, racism, gender roles, violence, suffering, ये सारी भी इसकी थीम्स हैं। तो एक ही नोवेल के अंदर अलग-अलग टाइप की थीम्स भी हो सकती है। अब थीम्स अलग-अलग टाइप की हो सकती है दोस्तों। थीम्स मदरहुड की हो सकती है, फॉरगिवनेस की हो सकती है, वॉर की हो सकती है, रिवेंज की हो सकती है, पैट्रियोटिज्म की हो सकती है, रेस की हो सकती है, रेसिज्म की हो सकती है, अलग-अलग टाइप की थीम्स हो सकती है दोस्तों। नेक्स्ट आता है plot. plot होता है कहानी, एक नोवेल की कहानी। कहानी बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अलग-अलग टाइप के इवेंट्स को जोड़कर plot तैयार किया जाता है। उसी plot के अंदर काफ़ी सारे सब plot भी हो सकते हैं, एक या एक से ज़्यादा सब plot हो सकते हैं। सब plot का मतलब होता है कहानी के अंदर की कहानी, कहानी के अंदर भी एक कहानी चल रही है। एक पिरामिड होता है दोस्तों, इस पर ध्यान देना, इसको फ्रेटैग पिरामिड कहा जाता है। इसके अंदर क्या होता है, क्लाइमैक्स के अंदर ये ग्राफ इतना ऊपर चला जाता है। कहने का मतलब पढ़ने वाले की एक्साइटमेंट का लेवल यहां तक पहुंच जाता है। रेजिंग एक्शन और फॉलिंग एक्शन के बीच में क्लाइमैक्स का सीन यहां पर होता है। जब नोवेल शुरू होती है उसको हम एक्सपोजिशन बोलते हैं, और जब कहानी खत्म होने लगती है उसको डिनोमेंट कहा जाता है। इस टाइप के पिरामिड को ध्यान देना, नोट कर लेना, फ्रेटैग पिरामिड कहा जाता है। plot के अंदर सीरीज ऑफ इवेंट्स जो होती है वो कॉज एंड इफेक्ट के प्रिंसिपल पर वर्क करती है। दोस्तों ध्यान देना, कॉज एंड इफेक्ट के प्रिंसिपल पर वर्क करती है। अब हम लोग बात करते हैं कैरेक्टर्स की। कैरेक्टर्स क्या रोल प्ले करते हैं एक नोवेल के अंदर? कैरेक्टर्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कैरेक्टर्स के बिना नोवेल की कल्पना नहीं की जा सकती। एक नोवेल लिखने के लिए कहानी बनाने वाले को कैरेक्टर्स चाहिए होते हैं रियल लाइफ के कैरेक्टर, यानी हमारे आसपास के ही कैरेक्टर्स को वो उठाकर अपनी नोवेल के अंदर डालता है। कैरेक्टर्स का क्या रोल होता है नोवेल के अंदर? plot को समझने के लिए और स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाए रखने के लिए कैरेक्टर्स का यूज किया जाता है। अब या तो कैरेक्टर्स को रियल लाइफ से उठाया जा सकता है या फिर कैरेक्टर कंप्लीटली फिक्शनल भी हो सकता है, यानी नोवेल लिखने वाले के दिमाग की उपज। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कैरेक्टर्स का आपस में जुड़े होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कैरेक्टर्स आपस में जुड़े हुए नहीं होंगे तो plot बहुत ही बिखरा हुआ सा लगेगा।
जब नोवेल लिखी जाती है, सबसे पहले कैरेक्टर स्केच डिज़ाइन किया जाता है। किसी भी कैरेक्टर का कैरेक्टर स्केच डिज़ाइन किया जाता है कि ये कैरेक्टर किस टाइप का है, ताकि ऑडियंस उससे रिलेट कर सके। से आप देखोगे चार्ल्स डिकेंस के कैरेक्टर्स बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस है, वर्ल्ड वाइड फ़ेमस है चार्ल्स डिकेंस के कैरेक्टर। ध्यान देने वाली बात यह है कि चाहे छोटे से छोटा कैरेक्टर हो या बड़े से बड़ा कैरेक्टर हो, सारे स्टोरी के साथ जुड़ने चाहिए, कोई भी स्टोरी से अलग नहीं चलना चाहिए। और ज़्यादातर नॉवेल्स के अंदर कोशिश की जाती है कि कैरेक्टर का अपना एक डीप इमोशन होता है जिसके सहारे वो चलता है, इससे नोवेल इंटरेस्टिंग बनती है। अब कैरेक्टर्स के अंदर एक होता है प्रोटैगनिस्ट, एक होता है एंटेगनिस्ट। प्रोटैगनिस्ट क्या होता है? नोवेल का मेन कैरेक्टर, और एंटेगनिस्ट होता है जो इस नोवेल के अंदर यानी कि वो प्रोटैगनिस्ट के हमेशा अपोजिट खड़ा रहता है, नोवेल में डेविल का या सैटन का रोल प्ले करता है। अब कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि नोवेल का मेन कैरेक्टर एंटेगनिस्ट ही हो और एंटेगनिस्ट की ही स्टोरी बताई जा रही हो। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होने लगे नोवेल्स के अंदर, तो ऐसा भी हो सकता है। जैसे मैकबेथ देख लो, शेक्सपियर का मैकबेथ, वो एक अच्छा एग्जाम्पल है इसको बताने के लिए। देखो, मैकबेथ उस कहानी का हीरो था, लेकिन हीरो होते हुए भी कहानी का विलन था। तो एंटेगनिस्ट पे भी पूरी कहानी बन सकती है। और ऐसा नहीं है कि प्रोटैगनिस्ट सिर्फ एक हो, प्रोटैगनिस्ट बहुत सारे हो सकते हैं, एंटेगनिस्ट भी बहुत सारे हो सकते हैं। मेन कैरेक्टर एक नहीं हो सकता, बहुत सारे हो सकते हैं। अब हम लोग डिस्कस करते हैं सेटिंग को। सेटिंग क्या होती है? अब सेटिंग का मतलब होता है कहां पर नोवेल चल रही है या उसका बैकग्राउंड क्या है। यानी हो सकता है कोई नोवेल रूरल एरिया में लिखी गई है, हो सकता है कि उस नोवेल का बैकग्राउंड एक बिजी सिटी के अंदर रखा गया है, हो सकता है नोवेल को एक एनिमल फार्म में रखा गया है। एनिमल फार्म भी एक बैकग्राउंड हो सकता है। आप जॉर्ज ऑरवेल की एनिमल फार्म देखो। अब कहाँ लिखी गई है यही इंपॉर्टेंट नहीं होता। सेटिंग के अलावा सेटिंग के अंदर टाइम भी आता है, क्लाइमेट भी आता है, वेदर भी आता है, लाइफस्टाइल भी आती है, पीरियड भी आता है, किस पीरियड में लिखी गई है। हो सकता है फ्यूचर की बात की गई हो, हो सकता है पास्ट की बात की गई हो। जैसे 1984 देख लो, या फिर एल्डस हक्सली की ब्रेव न्यू वर्ल्ड, ये सब फ्यूचर की बातें करती है, द टाइम मशीन. तो सेटिंग को समझने के लिए हमें ये सारी नॉवेल्स पढ़नी चाहिए। अब हम लोग डिस्कस करते हैं conflict को। conflict क्या होता है? conflict बेसिकली नोवेल के अंदर जो प्रॉब्लम चल रही होती है उसको बताता है। यानी हमारी कहानी का हीरो किसके अगेंस्ट लड़ाई लड़ रहा है, और इस conflict को ओवरकम करके हमारा मेन कैरेक्टर अपने गोल की तरफ पहुंचता है। और इसी conflict के अंदर एक सस्पेंस क्रिएट होता है जिसमें ऐसा लगता है कि ये हमारा मेन हीरो जो है वो जीत भी पाएगा या नहीं जीत पाएगा, इस conflict को ओवर ओवरकम कर भी पाएगा या नहीं। अब हो सकता है उसका conflict किसी दूसरे आदमी से हो, नेचर से हो, अपने आप से हो या सोसाइटी से हो, या फिर ब्लैक पावर से हो। किसी भी टाइप का conflict हो सकता है। ऐसे नेचर के साथ में इंसान का conflict कौन सी नोवेल में दिखता है हमको?
Old Man and the Sea, ये बहुत ही फ़ेमस नोवेल है और रॉबिन्सन क्रूसो डैनियल डेफो की। ये दोनों conflict को दिखाती है कि इंसान का conflict किसके साथ में चल रहा है, नेचर के साथ में। उम्मीद है आप समझ गए होंगे conflict क्या होता है एक नोवेल के अंदर। अब हम लोग डिस्कस करते हैं language या फिर Style को। Language भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा होती है किसी भी नोवेल को लिखने का। यानी कहानी का राइटर किस तरह की language, किस तरह की सेंटेंस, किस तरह की वोकेबलरी का यूज़ कर रहा है। अगर वो अपनी राइटिंग में अच्छी अच्छी कोटेशंस यूज़ करता है तो हो सकता है सालों तक उसकी कोटेशंस को पढ़ा जाए और बातें की जाए। अगर language ही अच्छी नहीं होगी तो उसकी राइटिंग को कोई भी सीरियसली नहीं लेगा। और आखिर में हम लोग डिस्कस करते हैं पॉइंट ऑफ व्यू को। पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब होता है किसके नज़रिए से ये नोवेल लिखी जा रही है। क्या वो मेन कैरेक्टर्स के नज़रिए से लिखी जा रही है या फिर कोई साइड का कैरेक्टर स्टोरी को सुना रहा है। अगर वो मेन कैरेक्टर के नज़रिए से लिखी जा रही है तो उसको first person point of view कहा जाएगा। अगर कोई और स्टोरी को सुना रहा है तो उसे second person point of view कहा जाएगा। और अगर राइटर खुद हमें स्टोरी के बारे में सब कुछ बता रहा है या फिर स्टोरी अपने आप में चलती जा रही है तो उसे कहा जाएगा थर्ड पर्सन पॉइंट ऑफ। तो इन तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से स्टोरी को लिखा जाता है दोस्तों। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से स्टोरी को लिखा जाए। हो सकता है first person, second person, third person, तीनों टाइप के पॉइंट ऑफ व्यू शामिल हो उसमें। हो सकता है थर्ड पर्सन ऑमनिसिएंट, एक कहा जाता है third person omniscient point of view, या third person limited point of view कि कुछ हिस्सा नोवेल का थर्ड पर्सन बताएगा, बाकी फर्स्ट पर्सन या सेकंड पर्सन बताएंगे। कहानी का कोई भी कैरेक्टर कहानी को बता सकता है, जिससे स्टोरी हमको थोड़ी रियल सी लगती है। मॉडर्न टाइम में इसको बहुत ही ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर करके बढ़ाया गया है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।